नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे। तो दोस्तों स्वागत है आपका आप ही की चैनल अननोन वर्ल्ड में। दोस्तों बहुत बहुत ही आज की जो करंट प्रॉब्लम्स है, आज मैं उसका डिस्कस करने जा रही हूँ आपके साथ में। काफ़ी लेडीज़ इसको, महिलाओं को ये प्रॉब्लम्स है कि उनके पति या पतियों को प्रॉब्लम है कि उनकी पत्नी बाहर अन्य लोगों के साथ उनके रिलेशन है, सौतन से परेशान है महिलाएँ, पति घर में ध्यान नहीं देते हैं, घर में किसी चीज़ में उन्हें इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि उन्होंने अपनी लाइफ को बाहर किसी और के साथ जोड़ करके रखा है और उसको तोड़ने का कोई उपाय दिखाई नहीं देता है। तो दोस्तों आज मैं आपको जो उपाय बताने जा रही हूँ, आप इस उपाय को करके देखें। आप करेंगे दोस्तों एक वीक नहीं लगेगा और आपको इसका रिजल्ट दिखाई देने लग जाएगा। आप खुद देखेंगे किस तरीके से दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो जाते हैं। दोनों कभी एक दूसरे की शक्ल देखना पसंद नहीं करेंगे। सिर्फ आप इस उपाय को करके देखें। तो दोस्तों जो मेरे मेरे चैनल पर नए आए हैं, प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी जो जानकारियाँ हैं आप दुनिया में कहीं भी हो आसानी से आप तक पहुँचती रहें। तो दोस्तों जो महिलाएँ परेशान हैं पतियों से, ये सौतन की प्रॉब्लम को लेकर के, मैं उन्हें उपाय बताने जा रही हूँ और ये पतियों के लिए भी कारगर है, वो भी चाहे तो कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको इसे करना है, बहुत करने का तरीका बहुत ही आसान है, लेकिन मैं फिर से हमेशा की तरह बता दूं कि किसी दो जैसे, क्योंकि इस प्रयोग का, इसका उपयोग सिर्फ सौतन के लिए होगा ऐसा नहीं है। कोई भी अगर दो व्यक्ति अगर जिनके आपस में काफ़ी बनती है, आप दो नाम ऊपर नीचे लिख देंगे, उनके बीच में काफ़ी लड़ाई झगड़ा होने लग जाता है, दोनों एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो जाते हैं। तो कहीं पर भी अगर किसी के बीच में प्रेम है तो उसके बीच में आप ऐसा कोई गलत काम ना करें, ऐसा कोई रोल अदा ना करें जिससे आप पाप में पड़ें। हाँ, यदि आपके पति हैं, आपकी पत्नी है, कहीं गलत तरीके से किसी के साथ रिलेशन में है तो आप अवश्य ही इसे करें, आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि मिट्टी का तवा लेना है और गेहूं के आटे की आपको रोटी बनानी है, बराबर। लकड़ी का कोयला, कोयला लकड़ी का ही होना चाहिए, आप इसको बिल्कुल दिमाग में रखना। उससे आप उस तवे पर दोस्तों नीचे आपकी सौतन का नाम लिख दें और ऊपर की तरफ आपके पति का नाम लिख दें।
समझ गए? मिट्टी का तवा ले लें, लकड़ी का कोयला ले लें और नीचे की तरफ, जिस तरफ वो गैस की तरफ जहाँ नीचे रहती है चूल्हे की तरफ, वहाँ आपको सौतन का नाम लिखना है और तवे में ऊपर की तरफ आपको अपने पति का नाम लिखना है। और दोस्तों उस तवे को बराबर गर्म होने देना है। जैसे जैसे दोस्तों एक तवा गर्म होता है, आप देखेंगे कि इन ये जो ये लोग हैं, इनके दिमाग पर मानसिक उचाट होने लग जाएगा। एक टेंशन, एक गुस्सा, एक उचाट, एक बेचैनी अपने आप आने लग जाएगी जैसे जैसे ये नाम जलता है उस मिट्टी के तवे में लिखा हुआ। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें डाल देने का है रोटी और रोटी को बराबर पका लेना है। पका करके उस रोटी को आप एक तरफ रख लें और उसके बाद में दोस्तों जब दिन अस्त हो जाए तब दोस्तों इस तवे के आप चार टुकड़े कर दें, चारों दिशाओं में एक एक टुकड़ा फेंक दें। और दोस्तों ये जो रोटी है, यदि हो सके तो कोई भी दो जंगली जो भी जानवर हों, जैसे कुत्ते हों, कुत्ता है, बिल्ली है, कुत्ता हो तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, आप उसे खिला दें। अलग-अलग आधी आधी रोटी आपको देनी है। और जब आप उसे दे रहे हैं आपके हाथ ऐसे होने चाहिए, अलग-अलग दिशा में आपको फेंकना है। जब आप तवे को भी, तवे के भी जब आप टुकड़े फेंक रहे हैं, अलग-अलग दिशाओं में फेंकें, पहले ये दो दिशा में, फिर इस टाइप की दो दिशाओं में आपको फेंक देना है, बिल्कुल उल्टी दिशाओं में कि इकट्ठा ना हो। मैं आपको फिर से बता दूं दोस्तों कि जब आप कोई भी विधि करते हैं, वहाँ कहीं ना कहीं आप कोई ऐसी फॉल्ट कर देते हैं जिससे आपका काम नहीं, अगर नहीं होता है तो कारण इस इन्हीं में से कहीं कोई होगा, या फिर आपका कंसंट्रेशन पावर कम है। फॉल्ट कहाँ है? जब आप ये कोई भी विधि करते हैं उस समय खास ध्यान रखें कि आप फॉल्ट कहाँ कर रहे हैं। तो जब भी आप ऐसी कोई भी विधि करते हैं, कोई भी टोटका करते हैं, एक तो पहले तो आप उसे गुप्त रूप से करें। कोई भी टोटका, कोई भी पूजा, कोई भी अनुष्ठान दोस्तों जितना आप गुप्त रूप से करेंगे वो उतना ही फलती है। और जैसे ही किसी ने अगर पूछ लिया, किसी ने देख लिया, किसी और के अंदर अगर क्वेश्चन मार्क हो गया आपकी ये चीज़ों को करते हुए, आपको देखते हुए, तो चीज़ खंडित हो जाती है। इन चीज़ों को करते समय दोस्तों आप अपना खुद का भी दिमाग लगाएं कि ऐसी चीज़ें किस तरीके से करनी चाहिए ताकि वो सफल हो जाएं। आप करके देखें दोस्तों, आपको 110% रिजल्ट मिलेगा। और अगर आपको कोई तकलीफ़ होती है कहीं पर भी तो आप ज़रूर मुझसे पूछें, कमेंट बॉक्स में जाएं, लिखें, मैं उसका आंसर अवश्य ही दूंगी।
अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगती है दोस्तों तो वीडियो को लाइक अवश्य ही करें, शेयर करें। तो करते रहें दोस्तों, खुश रहें। जय श्री कृष्ण।